हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले पीएफ से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप PF passbook डाउनलोड करने की सोच रहे हो और उसको डाउनलोड करते समय कुछ इस प्रकार का इशू आ रहा है, कुछ इस प्रकार का लिखा आ रहा है, तो मैं आपको बताऊंगा यह क्यों लिखा आता है। आपका लिखा आ रहा होगा the passbook is available only member having their Aadhaar linked to UNA verified by UID, kindly update your mobile number EPFO member portal with your Aadhaar linked in mobile. इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जो यूएनए और पासवर्ड की मदद से लॉगिन होना होता है और आपको डिटेल देखना कि आधार कार्ड उसमें लिंक है या नहीं है, और इसकी जो जो मेन मेन पॉइंट है, मेन मेन टॉपिक है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा बताऊंगा यह क्यों आता है और आप Passbook डाउनलोड क्यों नहीं कर पा रहे होंगे। तो आपको कुछ नहीं करना, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा, सब कुछ क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो के अंत तक आप पूरा बने रहिए, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
अगर आप अपना Passbook डाउनलोड करने की सोच रहे हो ईपीएफओ की साइट पर जाकर और आपकी Passbook डाउनलोड होने, होने के बाद कुछ इस प्रकार का एरर आ रहा है, या हम कह सकते हैं कुछ इस प्रकार से लिखा आ रहा है, हमको आपको फोटो भी दिखा चुके हैं और आपको बता भी चुके हैं, तो इसका क्या मैटर है इसको मैं आपको डिटेल से बता रहा हूं, तो आपको ध्यान देना है। तो इस ऑप्शन पर कैसे जाते हैं, आपको ईपीएफओ गूगल पर या क्रोम पर टाइप कर देना है और आपको इस जो इंटरफेस आ रहा है इस पर आपको आ जाना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, आपको यहाँ ऑप्शन दिख रहा होगा मेंबर Passbook, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक कर रहे हो और आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। ये थोड़ा लोडिंग भी ले सकता है, ये इंटरनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है। यह इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। जो आपका यूएएन नंबर होता है, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जिसको बोलते हैं, उसको आपको यहाँ पर डाल देना है। जो आपने पास अपना बना रखा है उसको आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में आपको जो ये कैप्चा नज़र आ रहा है, इस कैप्चा को जैसा माइनस है तो माइनस और प्लस है तो प्लस, उसके अनुसार इसमें डाल देना है और लॉग इन पर क्लिक कर देना है, ये ग्रीन कलर का जो आ रहा है। उसके बाद में आपके सामने आपकी कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। पहले तो मैं आपको इसका डिटेल दिखा हूँ। यहाँ से इसका जो नाम आ रहा है वह यहाँ पर आ रहा है, आप देख लेना। यूएनए नंबर एक निजी पहचान होती है, इसलिए हमने इसको छुपा दिया गया है। और आपको यहाँ पर एक नाम दिख रहा होगा वी ए जे I D, तो आपको ये दिख रहा होगा वाजिद लिखा हुआ है, लेकिन इसमें जो मिस्टेक है वह भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको हम इसका Passbook डाउनलोड करके दिखा देते हैं। तो नीचे जो ऑप्शन होता है इसमें हमको जाना होता है, तो मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल कर लेता हूँ। स्क्रॉल करते ही आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर एक तीर का सा छोटा सा त्रिभुज सा, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। मैंने इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ से एक मेंबर आईडी आती है।
मेंबर आईडी आपको कुछ इस प्रकार से नजर आएगी। तो आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, जो भी मेंबर आईडी आपको नजर आती है उसको यहाँ से सेलेक्ट आपको कर लेना है। तो आपकी जो Passbook है उसका ऑप्शन आएगा डाउनलोड वाले और क्लेम व्लेम जांचने के। तो आपको यहाँ से मेंबर आईडी पहले सेलेक्ट कर लेना है। आपको एक नजर आ सकता है, दो भी नजर आ सकता है और तीन भी नजर आ सकता है। तो आपको जिस जिस कंपनी में आपने काम किया है उसके अनुसार आप चेक कर सकते हो मेंबर आईडी पहचान कर, मतलब कि आप उसको चेक कर लेना कि ये इस कंपनी की मेंबर आईडी है, उसके अनुसार चेक कर सकते हो। या फिर आपको नहीं आता है तो एक एक करके भी चेक कर सकते हो। तो आपको मैं इसमें एक प्रॉब्लम है, जो मिस्टेक है वह मैं आपको बता रहा हूँ। इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ। अब मैंने जैसे ही मेंबर आईडी सेलेक्ट कर ली है तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऑप्शन तीन। तो तीनों को मैं बता देता हूँ पहले आपको। View passbook, view claim status, view pass old old passbook आपकी जो होती है। तो मैं आप यहाँ से जो पहले Passbook है उसको डाउनलोड कर लेते हैं, इसमें कितना पैसा है उसको जानने के लिए। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ व्यू Passbook वाले न्यू ईयरली पर, तो यहाँ पर क्या रिकॉर्ड आ रहा है। अब आपको यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर एक जो इसका आया है वह आप देख लीजिए, यहाँ से Passbook डाउनलोड नहीं हुआ है और यहाँ एक ऑप्शन आ रहा है, उस ऑप्शन को यहाँ से पढ़ लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको पढ़ लेना है, the passbook is available only for member having their Aadhaar linked to UAN and verified by UID. Kindly update your mobile number in EPFO member portal with your Aadhaar linked mobile number. मतलब ये बोल रहा है आपको आपका आधार नंबर इसमें जोड़ना है और जो आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है वह भी आपको जोड़ना है, तभी जाके आप अपना Passbook देख पाओगे। तो ये ये डिटेल बोल रहा है, लेकिन जो डिटेल है वह मैं आपको बता चुका हूँ। अब मैं आपको इसकी आधार कार्ड की जो डिटेल होती है उसको भी एक मैं निजी पहचान को छुपाते हुए इसको मैं आपको दिखा देता हूँ और आपको ये समझा देता हूँ कि इसलिए क्यों नहीं आ रहा है। तो इसका सबसे पहले हम यूएनए लॉगिन होके इसका जो डिटेल है उनको थोड़ा मतलब निजी पहचान को छुपाते हुए आपको दिखा देते हैं। इस वाले ऑप्शन पर आ जाना है, epfo वाले ऑप्शन पर। तो यहाँ आप अपना यूएनए और पासवर्ड डालना होता है और ये क्या होता है इसको कैप्चा को यहाँ डालकर साइन इन करना होता है। तो ये आपको आता होगा, नहीं आता है तो आप मेरे बैक के वीडियो देख सकते हो, तो आपको यहाँ समझ में आ गया होगा। ये मैं आप इसको डाल के आपको लॉग इन होके साइन इन होके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको जो डिटेल है वह निजी पहचान को छुपाते हुए मैं थोड़ा दिखा रहा हूँ, इस प्रकार से आ जाएगा। अब इसको मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर जो डिटेल है वह किस प्रकार से है और इसलिए Passbook आपका यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, तो वह मैं आपको दिखा देता हूँ क्यों नहीं हो रहा है। ये जो Passbook डाउनलोड नहीं हो रहा है और इस प्रकार से लिखा आ रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से आप जो यूएनए की और पासवर्ड की मदद से लॉगिन हुए हैं तो इससे आप देख सकते हो, यहाँ से चेक कर सकते हो। यहाँ पर जो आपका नाम है वह इस प्रकार से आ रहा है, आपको चेक कर लेना है। एक निजी पहचान के देखते हुए हमने यूएनए नंबर छुपा दिया है और आपको जो डेट ऑफ बर्थ है वह यहाँ आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको एक एक छः उन्नीस सौ छियासी दिख रहा होगा डेट ऑफ बर्थ। लेकिन यहाँ पर आप चेक करोगे तो Aadhaar card not available, PAN card not available, bank account number not available. तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और इसमें जो मेन पॉइंट होता है वह आधार कार्ड का होता है। आधार कार्ड इसमें है नहीं, इसमें जुड़ा हुआ नहीं है, लिंक नहीं है पीएफ के साथ, यूएएन के साथ लिंक नहीं है, इसलिए यह प्रॉब्लम आती है। लेकिन अगर इसके साथ साथ आपका मोबाइल नंबर भी लिंक होता तो आपका यह काम हो जाता। तो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ, जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर यह आधार कार्ड वाला मोबाइल नंबर नहीं है, इसलिए भी यह प्रॉब्लम हमको मेंशन हो रहा है। तो अब मैं आपको इसकी एक चीज़ और दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर हम इसमें इसको चेक करेंगे और इसमें पासवर्ड हमारे पास है, यूएन हमारे पास है और लॉगिन हो गया, जैसे हम इसमें संशोधन करेंगे तो आपको मैं एक इशू दिखाऊंगा। यहाँ पर जो नाम है इधर वाजिद नाम लिखा हुआ है, इस वाजिद नाम में एक स्पेलिंग का मिस्टेक आ रहा है। पीछे का जो नाम है वह एकदम सही है, लेकिन जो वाजिद नाम में जे लिखा हुआ है, जे जग वाला जग, उसमें जेड आएगा, जेड, जेड का मतलब जेबरा वाला जेड आएगा, इसलिए ये एक मिस्टेक आएगा और जो डेट ऑफ बर्थ है उसका भी इशू आएगा। तो मैं इसकी आधार कार्ड की डिटेल है तो उसको भी मैं आपको एक निजी पहचान को छुपाते हुए वह भी आपको दिखा देता हूँ। और अब आप यहाँ देख सकते हो, मैं आपको डिटेल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर जो नाम है वह वाजिद आ रहा है, जो पीछे का नाम है एक निजी पहचान को छुपाते हुए हमने ये हटा दिया है, फोटो भी हमने यहाँ से हटा दिया गया है। और जो इसका डेट ऑफ बर्थ का इशू है वह भी आप यहाँ देख लीजिए। जो डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पर क्या आ रहा था और यहाँ की जो डेट ऑफ बर्थ आप देखोगे और उसको आप यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पर जो डेट ऑफ बर्थ आ रहा है वो है आ रहा है एक एक उन्नीस सौ सतहत्तर, तो यह इसका डेट ऑफ बर्थ आ रहा है। तो अब ये मैच कैसे खाएगा, मतलब कि ये उसमें लिंक नहीं होगा। जो हम जेड का आपको एक ऑप्शन दे रहे थे उस ऑप्शन को आप यहाँ से देख सकते हो। जो इधर नाम दिया गया है इंग्लिश में उसमें लिखा हुआ है V A Z I D, तो आप देख सकते हो। और उसमें जो दिया गया था वह V A J I D, तो मतलब कि जे और जेड में बहुत अंतर होता है, इसलिए ये भी ठीक नहीं है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो ये डिटेल को हम अगर उसमें मेंशन करने की कोशिश करेंगे तो नाम तो सही हो जाता, लेकिन जो डेट ऑफ बर्थ का इशू है वह सही नहीं होगा। उसमें आप यहाँ देख सकते हो जो 1977 इधर डेट ऑफ बर्थ आ रहा है वह डाटा इसमें मैच नहीं खाएगा। तो हम जैसे कोशिश करेंगे उसमें तो हमको इसमें एक जो प्रूफ होता है डेट ऑफ बर्थ का, या तो बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर आपको जो डॉक्यूमेंट है वह होना चाहिए जो पीएफ की गाइडलाइन के तहत आते हैं। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। मैं पूरी डिटेल से आपको बता नहीं सकता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और आप कहोगे कि वीडियो क्या था और क्या बता दिया। तो आपको यहाँ तक मैं एक चीज़ बताने की कोशिश करता हूँ, जो Passbook डाउनलोड कर रहे हैं तो वह इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि जो इनका आधार कार्ड है वह उसमें लिंक ही नहीं है। तो ये क्या होता है, इशू इसलिए आता है जब मेंबर आईडी से हम कुछ करते हैं, मतलब कि यूएन को एक्टिवेट करते हैं तो तब जाके ये प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जब डिटेल मैच नहीं खाती है तो मेंबर आईडी से आप करते हो तो यह कुछ इस प्रकार का इशू आता है। तो यहाँ से मैं आपको कोशिश करता हूँ फिर दोबारा उसी ऑप्शन पर ले जाने की, जहाँ पर इसकी डिटेल थी, जो मैं पीएफ की डिटेल्स होती है सिस्टम की, उसको उन एक एक उन्नीस सतहत्तर और वाजिद नाम है इधर, इसको आपको याद रख लेना है। अब मैं पीछे ही उसी ऑप्शन पर जाता हूँ। हम आपको कोशिश करते हैं उसी ऑप्शन को दोबारा दिखा के, और आप यहाँ यहाँ देख सकते हो वह ऑप्शन खुल चुका है और यहाँ पर जो लिखा आ रहा है वह नाम की स्पेलिंग भी आप देख सकते हो, जो जेड था इधर जे है। चलो ये तो ठीक हो जाता, लेकिन जो डेट ऑफ बर्थ का इशू है वह आठ नौ साल का अंतर आ रहा है। तो इसको ठीक करने के लिए तो पहले तो हमको क्या करना होगा, हमारा आधार कार्ड लिंक करेंगे। तो आधार कार्ड तो लिंक तभी होगा जब इसमें डेट ऑफ बर्थ सही होगा। तो डेट ऑफ बर्थ हमको एक एक उन्नीस सौ सतहत्तर डालना है, क्योंकि आधार कार्ड में वही डिटेल है, तभी जाके हम पीएफ विड्रॉल कर पाएंगे ऑनलाइन। तो आपको समझ में आ गया होगा, तभी जाके हमारी Passbook भी डाउनलोड होगी और हमें बैलेंस भी नजर आएगा। जब अगर आपकी Passbook डाउनलोड नहीं हो रही है, उसमें बैलेंस नजर नहीं आ रहा है, तो कुछ इस प्रकार का आपको मैसेज आ रहा है Passbook डाउनलोड करने के बाद। तो यह इसका जो टॉपिक है यह पूरा डिटेल से आप समझ चुके होंगे कि जो Passbook आप डाउनलोड करते हो और आपको कुछ इस प्रकार का इशू आता है तो आपको ये ये प्रॉब्लम को देखना है कि इसका जो डाटा है वह इस प्रकार का है या नहीं है। और यह आप तभी कर पाओगे जब आपके पास यूएएन नंबर का पासवर्ड आपके पास होगा, क्योंकि यूएएन नंबर तो आपके पास हो सकता है लेकिन पासवर्ड आपके पास होना ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको ये इशू दिख रहा होगा। तो इधर आप डिटेल से पढ़ सकते हो, आपकी जो Passbook है इसलिए आपको डाउनलोड नहीं हो रही है, Passbook नज़र नहीं आ रही है। तो बैलेंस तभी आप देख पाओगे जब आप अपना आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसको कर पाओगे इसके साथ, और आप अपना आधार कार्ड की जो नंबर होते हैं बारह डिजिट के उनको इसके साथ अटैच कर पाओगे, तब जाके आपकी जो Passbook है वह डाउनलोड होगी और आपका बैलेंस भी नज़र आएगा। तो ये डिटेल करने के लिए आपको पहले आपका डेट ऑफ बर्थ को सुधरवाना होगा। जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसके अंदर उसको कैसे करना पड़ेगा, आपका या तो कुछ एक प्रकार का डॉक्यूमेंट होना चाहिए जिसमें डेट ऑफ बर्थ का होता है, बर्थ सर्टिफिकेट जिसको हम बोलते हैं, या टेंथ की मार्कशीट होना चाहिए, या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट हो जो गवर्नमेंट के द्वारा जारी हो, भारत सरकार के द्वारा जारी हो, उसको मान्यता प्राप्त हो डेट ऑफ बर्थ के इशू में, या जो सिविल डॉक्टर होते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉयर में आते हैं जो, वह उनके द्वारा जारी किया गया एक जन्म का प्रमाण पत्र होता है, एक जन्म का सॉरी, वो एक प्रकार का डेट ऑफ बर्थ को घोषित कर सकते हैं कि इसका डेट ऑफ बर्थ यह है और यह ये ये बंदे का नाम यह है, तो उसके अनुसार भी इसको आप करेक्शन कर सकते हो और आपका जॉइंट डिक्लेरेशन करके भी आप इसको कर सकते हो। लेकिन उसको आपको इशू समझ में आगे होगा, इसके बाद ही आपका जो ये है इशू ठीक होगा और आप अपना Passbook डाउनलोड कर पाओगे। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके होंगे कि अगर आपको Passbook डाउनलोड करते समय ऐसा इशू आ रहा है तो आपको ये ये प्रॉब्लम देखना है और उसके बाद ही आप अपना Passbook डाउनलोड कर पाओगे और उसका बैलेंस जांच पाओगे, उसके बाद ही आप पीएफ विड्रॉल कर पाओगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।